हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं प्रकाश पोद्दार CAREER FOUNDATION में आपका स्वागत करता हूं। इस CURRENT AFFAIRS के सेशन में आज 15 जुलाई है और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 15 जुलाई से रिलेटेड महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS के बारे में। दोस्तों, जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और इस वीडियो की पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल में, जिसका नाम है CAREER FOUNDATION। टेलीग्राम में जाइए, CAREER FOUNDATION सर्च कीजिए, वहाँ पे आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। लगभग 7000 लोग उसमें ऐड हैं, ठीक है। तो आप भी उससे जुड़ जाइए और फ्री पीडीएफ उसमें आपको मिलता रहेगा। जो लोग हमारे JSSC CGL या फिर जेपीएससी के ऑनलाइन कोर्स से जुड़ करके अपनी समग्रता से तैयारी करना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको डिटेल एडमिशन की प्रोसेस जो है बता दी जाएगी। आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन आज का जो है वो ये है, उद्योग मंडल फिक्की। फिक्की जो है उद्योग से संबंधित एक संगठन है। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि फिक्की का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। उद्योग मंडल फिक्की ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की सालाना जीडीपी वृद्धि में कितने प्रतिशत के संकुचन का अनुमान लगाया, मतलब कितना प्रतिशत संकुचित हो जाएगा, ये अनुमान फिक्की लगाया है। तो इसका आंसर मैं आपको बता दूं, उससे पहले आपको मैं बता देता हूं जीडीपी क्या होता है। जो लोग नहीं जानते हैं ध्यान से समझ लीजिए जीडीपी क्या होता है। मैं यहाँ पर छोटा सा भारत का मैप बना रहा हूँ, ठीक है। भारत की जीडीपी को बताने के लिए छोटा सा मैप मैं आपको यहाँ पर बना के बता रहा हूँ दोस्तों, कैसे जीडीपी को काउंट किया जाता है, ठीक है। देखिए छोटा सा मैप बना दिया मैंने। अब समझिए, भारत की भौगोलिक सीमा के अंदर, ध्यान समझ, ध्यान से समझिएगा, भारत की भौगोलिक सीमा के अंदर अगर हमको भारत की जीडीपी निकालनी है तो कैसे निकलेगा। भारत की भौगोलिक सीमा क्या हो जाएगी, ये तो आप जो देख पा रहे हैं वो सीमा तो होगी ही, और कुछ समुद्री सीमा भी भारत के भौगोलिक क्षेत्र में आती है, ठीक है। 12 समुद्री मील तक होता है, याद रखिएगा। तो भारत की भौगोलिक सीमा के अंदर जितने भी एक साल के अंदर उत्पादन होंगे या सर्विसेज दी जाएंगी, उसका मौद्रिक मूल्य क्या कहलाता है, जीडीपी कहलाता है, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहलाता है। समझ गए। अब ये उत्पादन या सर्विसेज चाहे कोई भी दे रहा हो, अगर भारत की सीमा के अंदर दे रहा हो ना, तो वो भारत की जीडीपी कहलाएगी, चाहे वो चाइना कर रहा हो, चाहे वो अमेरिका कर रहा हो। अगर किसी भी देश की सीमा के अंदर प्रोडक्शन हो रहा है या सर्विसेज दी जा रही है तो उसी देश के जीडीपी में काउंट होता है, ध्यान रखिएगा, है ना। अगर मैं आपको किसी स्टेट का एग्जांपल दूं, जैसे मान लीजिए कि आप लोग ज़्यादातर झारखंड से जुड़े हो हमारे साथ, तो झारखंड की सीमा के अंदर जो भी उत्पादन हो रहा है, भले उसमें कोई भी उत्पादन कर रहा हो, ठीक है, तो उसका मौद्रिक मूल्य जो होता है वो जीडीपी कहलाता है एक वर्ष के अंदर, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर आंसर मैं आपको बता दूं कि उद्योग मंडल फिक्की जो है वो द-, वर्ष 2020-21 में भारत की जो सालाना जीडीपी वृद्धि में कितने प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया? तो चार प्रतिशत, चार दशमलव पाँच प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया। इस बात को आप लोग को थोड़ा सा याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है कि भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जो है आपको पता होगा कि इसके चेयरमैन जो मुकेश अंबानी भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची में आते हैं, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड कितने लाख करोड़ रुपए के मूल्य को छूने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? तो इसका राइट आंसर जानते हैं क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा 12 लाख करोड़ रुपए, ठीक है। 12 लाख करोड़ रुपए को छूने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई। कौन सी दोस्तों? उल्टा क्वेश्चन अगर पूछ देगा तो इसका ऑप्शन में रहेगा रिलायंस इंडस्ट्री, ठीक है। इस क्वेश्चन को ऐसे ही पूछा जा सकता है कि हाल ही में कौन सी पहली ऐसी भारतीय कंपनी जिसने अपनी 12 लाख करोड़ रुपए को मूल्य को छू दिया है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? रिलायंस इंडस्ट्री हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ईरान ने हाल ही में किस देश को बड़ा झटका देते हुए चाबहार रेल परियोजना से बाहर कर दिया है? दोस्तों मैं आपको बता दूं इसके बारे में, 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ईरान दौरे पर जाकर के वहां पर एक चाबहार बंदरगाह विकसित करने के लिए डील किए थे। बाद में चाबहार में रेल परियोजना पर भी डील हो गया था, लेकिन ईरान कह रहा है कि भारत जो है वो पैसे देने में देरी कर रहा है, पैसे लगाने में देरी कर रहा है, इसलिए ईरान खुद ही ये रेल परियोजना डेवलप करेगा, भारत को इससे बाहर कर दिया गया, ठीक है। हालांकि बंदरगाह अभी भी भारत उसमें काफ़ी इन्वेस्ट कर चुका है और बंदरगाह राजनीतिक दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा दोस्तों, कई बार पूछा जा सकता है कि चाबहार बंदरगाह कहाँ पर है, तो ईरान में है, और इसको कौन डेवलप कर रहा है, तो भारत डेवलप कर रहा है। हालांकि चाबहार रेल परियोजना से बाहर कर दिया गया भारत को, और इसके पीछे कारण बताया जा रहा है दोस्तों, क्योंकि चाइना के साथ कुछ डील हुआ है ईरान का, चाइना वहाँ पर कुछ डेवलपमेंट कर रहा है और हो सकता है कि चाइना के दबाव में ही ईरान ने भारत को इस चाबहार रेल परियोजना से बाहर किया होगा। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया आप लोग का। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दिग्गज हॉकी खिलाड़ी को मोहन बागान लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया? दोस्तों मोहन बागान लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान से हाल में जिस हॉकी खिलाड़ी को सम्मानित किया गया उसका नाम है अशोक कुमार। क्या नाम है दोस्तों? अशोक कुमार नाम है, ध्यान रखिएगा। इनको Mohan Bagan life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, हाल ही में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल द्वारा आयोजित अखिल भारतीय पौधारोपण अभियान चलाया गया। किसके द्वारा दोस्तों? केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के द्वारा।
क्या चलाया गया? अखिल भारतीय पौधारोपण अभियान चलाया गया। इसमें कौन से केंद्रीय मंत्री शिरकत किए थे दोस्तों? ठीक है, तो इसका राइट आंसर जानते हैं क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अमित शाह इसमें शिरकत किए थे। ठीक है, अब ये चारों मंत्री को तो बारे में आपको पता ही होगा। राजनाथ सिंह क्या है अभी? तो राजनाथ सिंह जो है ना वो अभी भारत के रक्षा मंत्री हैं। अमित शाह क्या है दोस्तों? तो ये होम मिनिस्टर हैं, गृह मंत्री हैं। निर्मला सीतारमन क्या है? तो ये अभी भारत की वित्त मंत्री हैं। और नितिन गडकरी भारत के सड़क परिवहन जहाज रानी मंत्री हैं। तो ये सब बात आप लोग को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, गूगल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सुंदर पिचाई जो हैं, ठीक है, याद रखिएगा भारत के हैं और गूगल कंपनी के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। उन्होंने भारत में अगले पाँच सात साल में कितने हजार करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है? मतलब गूगल जो है अगले पाँच सात सालों में कितने करोड़ रुपए भारत में इन्वेस्ट कर, करेगी, तो ये सुंदर पिचाई ने घोषणा की है दोस्तों। इसका राइट आंसर जानते हैं क्या होगा? पचहत्तर हजार करोड़ रुपए जो है भारत में इन्वेस्ट करने जा रही गूगल अगले पाँच सात सालों में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है, भारत की आ, सरकार की तरफ से जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार जून 2020 में खुदरा महंगाई दर कितने प्रतिशत तक पहुंच गई है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कितने प्रतिशत? तो खुदरा महंगाई दर जो है जून 2020 में पहुंच गई है 7.87 परसेंट। याद रखिएगा दोस्तों, 7.87 परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय रेलवे ने कब तक रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा की है? समझ गए, भारतीय रेलवे जो है इसको ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा जो किया गया है वो 2030 तक टारगेट रखा गया है कि 2030 तक भारतीय रेलवे पूरी तरह से ग्रीन रेलवे में तब्दील हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अधिक से अधिक यहाँ पर सोलर का उपयोग होगा, अधिक से अधिक एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की बात होगी। ठीक है, बहुत ज़्यादा कोयला वगैरह जो कोयला उले से जो काम होता है वो बिल्कुल ख़त्म होगा। समझ गए, तो ग्रीन रेलवे का मतलब वो हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक कौन सा देश वित्तीय वर्ष 2019-20 के दौरान भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बना हुआ है? केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय का आंकड़ा आया है, तो यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए कि केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है। तो दोस्तों जो भारत के रेल मंत्री हैं ना, वही केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं। कौन है दोस्तों? पीयूष गोयल साहब। ठीक है, पीयूष गोयल जी, थोड़ा रेलवे का एग्जाम जल्दी कुछ दीजिए, उसका नोटिस वगैरह कब होने वाला है सभी स्टूडेंट आपका इंतज़ार कर रहे हैं कब होगा। तो मंत्री जी से अनुरोध है कि रेलवे का एग्ज़ाम के बारे में कुछ तो सूचना दीजिए कि कब होगा, कितन आ, मतलब आ, कैसे होगा, कौन सी कंपनी लेगी, कुछ तो नोटिस आना चाहिए, बहुत टाइम बीत गया है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? अमेरिका इसका राइट आंसर होगा। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय जो है ना वो आ, वित्त वर्ष में 2019-20 के दौरान भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बना बना हुआ है कौन? अमेरिका बना हुआ है, याद रखिएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने रोको टोको अभियान की घोषणा की है? अब ये रोको टोको अभियान क्या जानते हैं? कोई बिना मास्क पहने किसी सार्वजनिक स्थान पर जाएगा ना तो उसको रोका जाएगा, उसको मास्क दिया जाएगा और उससे बीस रुपया लिया जाएगा। ये कौन सी राज्य में किया गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो शिवराज सिंह चौहान, मामा के नाम से प्रसिद्ध है वहाँ पर। शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों, याद रखिएगा इसको, ठीक है। क्लियर है दोस्तों। मध्य प्रदेश की बात थोड़ा सा कर लेते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण राज्य है मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश बोलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा सोयाबीन की खेती होती है, सबसे ज़्यादा दलहन की भी खेती यहीं पर होती है, समझे। सबसे ज़्यादा दलहन की भी खेती यहीं पर होती है, कहाँ पे? मध्य प्रदेश में होती है दोस्तों, याद रखिएगा इस बात को भी, ठीक है। मध्य प्रदेश के बारे में अगर हम कुछ पर्यटन स्थल को देखें तो उज्जैन महाकालेश्वर मंदिर, यहाँ पे भी आपका क्या लगता है, आपका जो कुंभ मेला लगता है, कौन सी नदी के किनारे लगता है? क्षिप्रा नदी के किनारे, ठीक है। कौन सी नदी पे कुंभ लगता है दोस्तों? उज्जैन में क्षिप्रा नदी, तो मध्य प्रदेश हो जाएगा। उसके अलावा खजुराहो टेम्पल, आपको पता होगा खजुराहो टेम्पल कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश। भीम बेटका की गुफाएं पूछ देता है कभी कि भीम बेटका की गुफाएं कहाँ हैं दोस्तों, तो भीम बेटका की गुफाएं भी कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, ठीक है। उसके अलावा सांची का स्तूप काफ़ी प्रसिद्ध है दोस्तों। सांची का स्तूप कहाँ पर है? तो सांची का स्तूप भी आपका कहाँ पर है दोस्तों? मध्य प्रदेश में, जिसका निर्माण सम्राट अशोक के द्वारा कराया गया था। इस बात को भी आप लोग याद रखिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया हो तो आप लोग वीडियो को शेयर करिएगा और लाइक करिएगा। अभी मैं टाइम टेबल मेंटेन नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन मैं बहुत जल्द इसका टाइम फिक्स कर दूंगा और आपको सुबह सुबह पाँच बजे करंट अफेयर मिल जाया करेगा दोस्तों सबसे पहले, ठीक है। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को प्रेस करके रखें, और हमारी वेबसाइट पे बहुत जल्द तीन चार एग्जाम का TEST SERIES लॉन्च होने वाला है। क्वेश्चन सेट होने की प्रक्रिया चल रही है दोस्तों। अभी फ़िलहाल हमारे यहाँ जेपीएससी और JSSC CGL का दो पेड ग्रुप चल रहा है दोस्तों, पेड बैच, जहां आप जुड़ने के लिए इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, seven zero seven zero eight zero two eight eight eight. इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करिए या फिर संपर्क कीजिए, आपको जानकारी दे दिया जाएगा। और जो लोग केवल मैथ रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं तो मैथ रीजनिंग का फुल कोर्स आपको मिलेगा, तो आप लोग मैथ रीजनिंग के कोर्स से जुड़ने के लिए भी इसी नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं दोस्तों।
ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पीडीएफ मिल जाएगा आपको टेलीग्राम चैनल पे, जहां पर सात हज़ार स्टूडेंट पहले से जुड़े हुए हैं, तो आप भी जल्द से जुड़ जाइए टेलीग्राम चैनल पे। CAREER FOUNDATION की फेसबुक पेज को भी लाइक कर दीजिएगा। गुड बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।